बलिया जन्पत के चितबनागाउं थानाक शेत्र के स्थानिय नगर पंचायत स्थित वार्ट संख्या छे पटेल नगर में बीच रास्ते में ही नाबदान का पानी बह रहा है जिस से आने जाने वाले राहगीरों को काफी कठिनाईयों का सामना करना पढ़ रहा है प्राप जानकारी के अनुसार कस्बे के ही पटेल नगर बस्ती में दानिश आलम के घर के पास खुलाया में इसकदर नाबदान का पानी बहा रहा है कि आने जाने वाले राहगीरों, बुजुर्गों, महिलाओं तथा पढ़ने वाले छात्र छात्राओं को गिरकर चोटिल होने की प्रबल संभावना बनी हुई है वार्ड वासियों का कहना है कि इस प्रकरण की जानकारी लिखित वो मौखिक रूप से अनेको बार अधिशासी अधिकारी, चेर्मेन तथा वार्ड सभासत को दी गई मगर अब तक सिर्फ आश्वासन ही हाथ लगा है जब हम सभी कस्वे वासियों के द्वारा उप्त मार को सही कराने की बात की जाती है तो सिर्फ आज कल अगले माही या फिर हो जाएगा जैसी बातों से टाल मटोल कर दिया जाता है अतहिस परिस्थितियों में वार्ड वासियों का कहना है कि यदी समयानुसार एक सप्ता के अंदर यदी इस मार को दुरुस्त नहीं कराया गया तो निश्चित रूप से नगर पंचायत कार्याले का घिराव करने के लिए विबश हो सकते हैं